Hello guys, welcome back to literature information. हम लोग डिस्कशन कर रहे थे wilfred owen के ऊपर और इनकी हम दो पोएम्स डिस्कस कर चुके हैं, फ्यूटिलिटी और एंथम फॉर डूम्ड यूथ। और आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं strange meeting के ऊपर। सबसे पहले हम लोग इसकी टाइटल सिग्निफिकेंस देख लेते हैं। Strange meeting, आपके दिमाग में सबसे पहले क्या ख्याल आता है strange meeting से? फर्स्ट ऑफ ऑल मीटिंग को समझ लेते हैं। मीटिंग का हमें पता है कि मीटिंग मिलना किसी से, ठीक है, चाहे वो किसी भी सिलसिले में हो, चाहे आपस में दो दोस्त मिल रहे हैं, चाहे आप किसी काम के सिलसिले में मिल रहे हैं या जो भी, ठीक है। अब strange meeting जो है, strange meeting सबसे पहले हम लोगों को पता चलेगा कि स्ट्रेंज थिंग है कोई। स्ट्रेंज थिंग से अब मैं आपको बताऊँ, अगर एक्सप्लेन करूँ स्ट्रेंज थिंग क्या हो सकती है। स्ट्रेंज थिंग ऐसी चीज़ जो आप लोगों ने मतलब कभी देखी ना हो या आपकी अकल उसको एक्सेप्ट ना करे। जिस तरह आप देखें अचानक से ज़मीन के अंदर से आग निकलने लग गई है या आसमान के ऊपर से आग की बारिश होने लग गई है या बंदा हवा में उड़ने लग गया है, तो इस तरह की चीज़ें होना जो आप कभी एक्सेप्ट ही ना कर सकें, आपकी अकल जो है वो उसको तस्लीम ही ना करे कि इस तरह की भी कोई चीज़ हो सकती है। स्ट्रेंज इस तरह की कोई चीज़ हो सकती है कि हम लोग फॉर एग्जांपल अपनी स्पीच में भी यूज़ कर रहे होते हैं, इट्स स्ट्रेंज कि इस तरह कैसे हो गया, मतलब ऐसी चीज़ कुछ हो जाए जो इसको हम लोग uh, कहें कि ये तो हो ही नहीं सकता था, कैसे हो गया ये। तो इस तरह की strange meeting. तो हमारी पोएम जो है ये हम लोगों को कैसे बता रही है strange meeting, यानी कि इसके अंदर कोई strange meeting होने वाली है। और मीटिंग कैसी होगी, एक सबटरेनियन मीटिंग होगी। इसका वर्ड का मतलब क्या होता है सबटरेनियन का, एक ऐसी मीटिंग जो हिडन हो या ऐसी जगह के ऊपर हो रही हो जो सीक्रेट हो जगह, या अब हम लोगों को पोएम के थ्रू पता चलेगा कि वो जो जगह है वो ज़मीन के नीचे है, अंडरग्राउंड है, ठीक है, जहाँ पर मीटिंग हो रही है और दो बंदों की मीटिंग हो रही है पोएम के अंदर। और वो स्ट्रेंज इस तरह से होगी मीटिंग क्योंकि आप लोगों को पता है कि जब दो दोस्त मिलते हैं तो वो तो एक नॉर्मल सी मीटिंग होती है, लेकिन दो कोई ऐसे लोग मिलें, दो किसी ऐसे लोगों की मीटिंग हो जो आपस में दुश्मन हो और अचानक उनकी मीटिंग हो जाए और वो दोनों आपस में बैठ के बातें करने लग जाएं और अपनी थॉट्स शेयर करें, सेम थॉट्स हों उनकी, और बैठ के गप्पे मारें, जिस तरह ऐसा लगे कि दो दोस्त बैठे हुए हैं लेकिन हो वो दुश्मन। तो इस हिसाब से ये हम लोगों की मीटिंग जो है स्ट्रेंज होगी, ठीक है। उसके अलावा हम लोगों को क्या पता चलेगा कि ये टाइटल हम लोगों को इसके अलावा और क्या बता रहा है कि दो बंदे हैं आपस में बात कर रहे हैं, ये तो हमें पता चल गया, एक हम लोगों का एनिमी है और एक हम लोगों का फ्रेंड है, ठीक है।
यानी कि एक हम लोगों का स्पीकर ऑफ द पोइम है, ठीक है, और एक हम लोगों का जो स्पीकर ऑफ द पोइम के साथ जो बंदा है वो उसका एनिमी सोल्जर है। तो हम लोगों को पता है कि wilfred owen जो है वो वॉर पोइट थे और वॉर के बारे में ज़्यादा लिखते थे, तो ये भी उनकी एक वॉर पोइम है। फ्यूटिलिटी के अंदर भी हम लोगों ने वॉर की चीज़ें देखी कि फ्यूटाइल थिंग होती है वॉर। इसी तरह हम लोगों ने एंथम फॉर डूम यूथ के अंदर देखा कि जो वॉर होती है वो अच्छी चीज़ नहीं है और वॉर के कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं एंड ऑल दैट। और इसी तरह strange meeting के अंदर भी हम लोगों को सेम चीज़ मिल रही है, वॉर के बारे में हम लोगों को बातें मिल रही हैं, लेकिन इसके अंदर हम लोगों को थोड़ा सा पर्सपेक्टिव चेंज लगेगा कि एक हम लोगों को दिखेगा स्पीकर और वो भी सोल्जर होगा और एक हम लोगों को दिखेगा एनिमी सोल्जर, और ये दोनों अपोजिट टीम के अंदर होंगे, एक ने एक को मारा होगा और दूसरा फिर बाद में मरा होगा, इस तरह का सिनेरियो होगा, ठीक है। थोड़ा सा और इसके बारे में देख लेते हैं। हम लोगों को ये पोइम बताएगी पिटी ऑफ वॉर के बारे में। उसके अलावा हम लोग इसकी टाइटल सिग्निफिकेंस ऐसे भी कर सकते हैं कि ये एक इमेजिनेटिव रिक्रिएशन है किस चीज़ की, एक सपोज्ड हैपनिंग की, जो हम लोग सपोज कर सकते हैं कि आफ्टर डेथ जो है क्या-क्या हो सकता है। यानी कि एक इमेजिनेटिव चीज़ है, एक रिक्रिएशन की है किस चीज़ की कि जब एक बंदा मर जाता है तो उसके साथ क्या होता है, और वो बंदा जो मर रहा है अगर वो स्पेशली सोल्जर है तो उसके साथ क्या होता है। उसके अलावा हम ये ये पर्सपेक्टिव ले सकते हैं। दूसरा ये ले सकते हैं कि even a process in the imagination of a living man after death. या तो ये एक प्रोसेस है हम लोगों को दिखाया जो इस पोइम के अंदर कि एक बंदा जब मर जाता है तो उसके साथ क्या होता है सलूक, ठीक है, ये हम लोगों को पोइम के अंदर दिखेगा। या हम लोग ये पर्सपेक्टिव ले सकते हैं कि एक बंदा जो है वो बैठा हुआ है और वो सोच रहा है कि जब मैं मर जाऊंगा तो मेरे साथ ये ये होगा, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हम लोग इसके लिए ले सकते हैं कि strange meeting first of all कि दो बंदों की मीटिंग हो रही है, जो दो बंदे दोस्त नहीं हैं, दुश्मन हैं और अपोजिट पार्टी के हैं कि एक वन पार्टी का है, दूसरा दूसरी पार्टी का है और दोनों आपस में दुश्मन थे और उनमें से एक ने एक को मार दिया और फिर दूसरा भी जब मर गया फिर उन दोनों की मरने के बाद मीटिंग हुई, ठीक है। इस हिसाब से ये strange meeting है। टाइटल क्लियर हो गया आप लोगों को। नेक्स्ट अब हम लोग इसके पोइम के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि पोइम के अंदर एग्जैक्टली बात क्या होगी, ताकि हम लोगों को थोड़ा क्लियर हो जाए और फिर जब हम लोग line to line summary discuss करें तो हम लोगों को चीज़ों का पता हो, हम लोग कंफ्यूज ना हो, ठीक है। तो टाइटल सिग्निफिकेंस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, उसके अंदर हम लोग इसका थोड़ा सा ओवरव्यू लेंगे और फिर उससे अगले लेक्चर के अंदर हम लोग इसकी summary और themes को डिस्कस करेंगे, साथ साथ हम इसके लिटरेरी डिवाइसेस डिस्कस करेंगे। तो आज का लेक्चर इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। तब तक अपना ख्याल रखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।